कभी-कभी हम छुट्टी वाले दिन सोचते हैं कि कुछ ऐसा नाश्ता बनाएँ जो चटपटा हो, टेस्टी भी हो, हेल्दी भी हो, साथ में इजी टू डाइजेस्ट भी हो। तो आज मेरी जो रेसिपी है उसमें ये सारी खूबियाँ मौजूद हैं। तो चलिए चलते हैं किचन में और बनाना शुरू करते हैं ऐसा नाश्ता। इसके लिए यहाँ पर मैंने एक कटोरी सूजी ली है, जिसे रवा भी कहते हैं। इसको देखिए मैं इस बॉल में डाल देती हूँ। और साथ ही आधी कटोरी फ्रेश घर की दही है, जितनी सूजी है उससे हमें आधी दही लेनी है। और इसको भी इसमें ऐड करके अच्छे से इसको हमें मिलाना है। देखिए अभी ये बहुत गाढ़ा लग रहा है, थोड़ा सा इसमें मैं दो टेबलस्पून पानी डाल रही हूँ। बस इस तरह का हमें अभी बैटर बनाना है और इसको 20 मिनट के लिए कम से कम ढक कर रखना है। 20 मिनट के बाद देखिए ये सूजी हमारी फूल चुकी है। अब इसमें हम मिक्सी का जार मैंने लिया है और आधी कटोरी फ्रेश मटर हैं और थोड़ा सा यहाँ पर हरा धनिया है, हरा धनिया भी इसमें मैं ऐड कर देती हूँ। और साथ ही थोड़ा सा अदरक का पेस्ट है, इसको भी इसी में ही डाल देंगे। और इसका हमें दरदरा सा इस तरह का पेस्ट हमें तैयार करना है, बहुत ज़्यादा इसको पीसना नहीं है। अब यहाँ पर मेरे पास वेजिटेबल्स हैं, देखिए गाजर है, शिमला मिर्च है, थोड़े से टमाटर हैं और चॉप किए हुए प्याज हैं और ये मटर हैं। इन सारी सब्जियों को हमें सूजी में मिलाना है। एक एक करके हम इसको इस तरीके से मिला देंगे। सब्जियां आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं, जो आपको पसंद हो इसमें से आप हटा भी सकते हैं, कोई जैसा आपको अच्छा लगे उस तरह की सब्जियां आप उसमें ऐड कर दीजिए। और ये हरे मटर का जो पेस्ट था इसको भी हम इसमें डाल देंगे और इन सबको अच्छी तरह से अब हमें मिलाना है। इसीलिए हमने पहले सूजी में पानी ज़्यादा नहीं मिलाया था। अब हम देख लेंगे कितना पानी हमें इसमें चाहिए, उसके अकॉर्डिंग हम मिलाएंगे। ये देखिए मिक्सी में जो मटर पीसे थे उसी का ग्रीन वाला पानी है, उसी को मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और सारे बैटर को अच्छी तरह से हमने तैयार कर लिया है। इस तरह का बैटर चाहिए। अब हम टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च डाल देंगे। मैं बाकी मसाले नहीं डाल रही हूँ। यदि आपको बहुत चटपटा पसंद है तो आप इसमें और भी मसाले ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक भारी तले का पैन लिया है और देखिए जैसे मैंने पैन रखा है गैस पर, और अब इसमें मैं एक छोटा चम्मच जो है वो इनो साल्ट डाल रही हूँ। इसको हमें उसी समय डालना है जब हमें बनाना है। तो देखिए इधर पैन भी हमारा गर्म हो चुका है। यहाँ पर मैं एक चम्मच इसमें तेल डाल रही हूँ और तेल को हम चारों तरफ फैला देंगे। और यहाँ पर साइड पर थोड़े से मैं सफ़ेद तिल जो हैं इनको डाल रही हूँ। ये देखिए इस तरह से मैंने डाल दिए हैं। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके बैटर डाल देंगे, जितना हमें बड़ा ये बनाना है। देखिए पूरा इसको फैला देंगे, अच्छे से इक्वल कर देंगे, जितना बैटर आ जाए बस उसी हिसाब से आप इसमें डाल दीजिए। अब ये हमारा बराबर हो गया है सारा बैटर। अब इसको हम कम से कम सात आठ मिनट के लिए ढककर रख देंगे और गैस की फ्लेम को हमें स्लो ही रखना है। गैस की फ्लेम हमें तेज़ नहीं करनी, नहीं तो ये कच्चा रह जाएगा। अब देखिए हम सात आठ मिनट के बाद चेक कर रहे हैं तो ऊपर से ये पक सा गया है, हाथ लगाने से चिपक नहीं रहा है, इसका मतलब ये नीचे से तैयार हो चुका है। अब दूसरी साइड भी हम इसी तरह से थोड़े से तिल डाल देंगे और इसको इस तरह से उलट कर एक बार देख लेंगे। ये देखिए कितना बिल्कुल ब्राउन कलर का अच्छा सा हमारा ये तैयार हो गया। अब इसको दोबारा से हम सात आठ मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे। अब मैं आपको तवे पर भी एक छोटा बना के दिखाती हूँ। एक रिंग ले लिया है मैंने, अगर आपके पास रिंग नहीं हो तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि रिंग डालने से क्या है एक जैसे हमारे बनते हैं। यहाँ पर भी उसी तरीके से मैं तिल थोड़े से डाल दूँगी और इसमें वही बैटर हम डाल देंगे। देखिए अब ये हमारा छोटे साइज़ का बन जाएगा, वो बड़े साइज़ का बना था। जैसा आपको पसंद हो वैसा बना लीजिए और इसको उसी तरीके से उसी प्रोसेस से ढककर हमें रखना है। और फिर अब हम ये देखिए ऊपर से देख रहे हैं कच्चा नहीं है। अब हम रिंग को धीरे से हटा देंगे। इसका साइज़ देखिए बिल्कुल सही बना है। तो आप जिस भी साइज़ के बनाना चाहते हैं उसी तरीके से आप इसको बना लें। छोटा बनाना चाहें छोटा बनाएं, बड़ा बनाना चाहें बड़ा बनाएं। अब देखिए हम पलटे की हेल्प से इसको इस तरह से पलट देंगे और इसको फिर ढककर हम रख देंगे। वही सात आठ मिनट कम से कम एक साइड पकने में लगते हैं। ये देखिए अब यहाँ पर भी लगभग सत्रह मिनट हो चुके हैं, हमारा ये तैयार हो गया है। और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में भी। और इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। छोटे वाले को भी अब चेक कर लेते हैं, ये भी बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसको भी हम प्लेट में अलग से निकाल लेते हैं। इसी तरह से बाकी के बैटर के भी मैं तैयार कर लूँगी। ये देखिए छोटे हमारे तीन बन गए हैं, इसमें कितने फूले फूले बने हैं, कितने मस्त लग रहे हैं देखने में। इसको छोटे से लेकर बड़े तक सभी खा सकते हैं और निश्चित ही सबको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। यदि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे कमेंट देकर ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.